एंड आज हम बनाएँगे होली स्पेशल गुजिया, क्योंकि गुजिया के बिना आप होली सेलिब्रेट नहीं कर सकते हो। तो होली में ज़रूर ये गुजिया बनाते हैं फ्रेंड, और होली का बहुत स्पेशल ये मिठाई होती है, स्पेशल ये इसको आप सूखा नाश्ता भी बोल सकते हो। तो गुजिया बनाना बहुत ज़रूरी है, तो होली में ये ज़रूर बनती है। तो फ्रेंड हम हम आपको अब गुजिया हम बनाएँगे, क्योंकि अब होली आने वाली है और आप सबको हैप्पी होली। गुजिया बनाने में बहुत टाइम कम लगता है फ्रेंड, और गुजिया अगर आप पहले ही बना के रख लो तो आपको क्या है ना टाइम मिलेगी, और ये गुजिया पहले ही बना के रख रखते हैं। इसके लिए मैंने देखिए 400 ग्राम मैंने मैदा लिया है, और मैदा को पहले हम इसमें आधा कटोरी घी डालेंगे, क्योंकि जब भी आप गुजिया बनाएं तो इसमें घी ऐड करें, गुजिया बहुत अच्छी बनती है। ये इसको मोम भी बोलते हैं। तो अच्छे से घी को आटा के साथ मिक्स कर लें, अच्छे से डो बना लें, क्योंकि जब आपके ये मुट्ठी बनेगी आटे का तो समझिए आपकी ये आटा अच्छे से मिक्स हो हो गए हैं। उसके बाद हम हल्का हल्का पानी डाल के आटे को अच्छे से गूंद लेंगे, और आधे घंटे के लिए मैंने इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ना है, तब तो आपकी गुजिया जो है अच्छी बनेगी। और फ्रेंड गुजिया कभी भी गरम ज़्यादा तेल में ना डालें, नहीं तो वो जैसे हम हम आपको दिखाएं ना, हमारा भी गुजिया थोड़ा सा गुब्बारे जैसे हो गए थे और ऊपर से बूंद जैसे हो गए थे, तो उस तरह का आप ना करें। तेल थोड़ा सा हल्का सा गर्म हो तभी डालें, कि ज़्यादा तेल गर्म में डालेंगे। मैं तो बस फ्रेंड आप लोगों को बता रही हूँ कि गुजिया जब भी आप डालें बनाएं तो थोड़ा हल्का तेल गर्म हो तभी बनाएं। तो काजू, बादाम, अखरोट, इलायची और किशमिश मैंने लिया है ड्राई फ्रूट, और ये मावा है खोआ। तो हम जो गुजिया बना रहे हैं उसके में खोआ भी लगता है। अब सब ड्राई फ्रूट को मैंने कट कर लिया है, और ये नारियल है, नारियल को मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो आप कोई भी नारियल ले सकते हैं। और ये सूजी है जो एकदम फ्रेश सूजी है। तो हम सबको अभी भूजेंगे, फ्राई करेंगे। जो पहले ड्राई फ्रूट है, ड्राई फ्रूट को भी फ्राई कर मैं बटर डाली हूँ, और आप घी भी डाल सकते हो फ्रेंड। तो ये हमने बटर बटर डाल दिया है। अब थोड़ा ड्राई फ्रूट जितना भी मैंने कट करके रखा है, अखरोट भी डाला है, क्योंकि जो भी ड्राई फ्रूट आप डाल के बनाएं, आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप डाल के बनाएं, क्योंकि गुजिया जब बनाते हैं तो ड्राई फ्रूट ज़रूर डालना चाहिए। तो गुजिया का क्या है फ्रेंड, अगर आप नहीं है ड्राई फ्रूट तो आप खोपरा सा भी बना सकते हो, खोपरा का पाउडर भी मिलता है तो उसके भी आप बना सकते हो। गुजिया बस गुजिया बना बना के होली में ज़रूर बनाना चाहिए, बहुत अच्छा होता है। अब हम मैंने ड्राई फ्रूट भूज लिया है। अब इसमें मैंने जो नारियल था, सूखा नारियल का मैंने कद्दूकस कर रखा है, तो सूखा नारियल को हम ऐड कर दिया है। इसको भी हम पाँच मिनट भूज लेंगे।
अच्छे से भूज लीजिए जब तक इसमें खुशबू आती है। अभी देखिए ये ड्राई फ्रूट अच्छे से भूज चुकी है तो हम इसको एक थाली में निकाल लेंगे। अब हम इसमें भूजेंगे। बटर डाल दिया है, दो चम्मच घी डाला है। अब इसमें मैंने सूजी डाल दिया है तो सूजी को एकदम भूजते रहें जब तक कि आपकी सूजी सोना सोना नहीं हो जाए। सूजी को जलाना नहीं है फ्रेंड, सूजी को एकदम ऐसा भूजना है जो सूजी आपका स्वाद लगे। तो हमको सूजी को भूजते रहना है जब तक से इसके अच्छे से कलर नहीं चेंज हो जाती है। और सूजी को चलाते रहें, सूजी को छोड़े नहीं, नहीं तो क्या होती है ना, एक तरफ से सूजी पकती है, एक तरफ से कच्ची रहती है, तो गुजिया खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो इस तरह से आप इसको चलाते रहें और इसको छोड़े ना। तो इस तरह से आप इस तरह से सूजी को भूजते रहें जब तक ये सूजी सोना नहीं हो जाता है और सूजी में अच्छी सी कलर नहीं चेंज हो जाती है, तब तक ये सूजी को भूजते रहना है। कलर चेंज हो जाएगी तो समझिए आपकी सूजी भूज चुकी है। तो देखिए हमारी सूजी का कलर चेंज हो चुका है और ये अच्छे से भूज चुकी है। तो हम इसको हम थाली में, अब हमको खोआ को भी भूज लेना है, क्योंकि खोआ को भी थोड़ा सा भूज लेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छी आएगी। शक्कर है पीसी हुई, आप जब भी ये बना रहे हो गुजिया तो इसमें पीसी हुई शक्कर ही डालें, खड़ी शक्कर ना डालें, नहीं तो अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने मावा को भी अच्छे से भूज लेंगे और भूजने के बाद सारे ड्राई फ्रूट जो भी है ना सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब ठंडा हो जाए तभी बनाएं, नहीं तो फिर ये गरम गरम बनाएंगे तो हाथ भी जलती है, तो ठंडा हो हो जाए तब इसको बनाएं। तो इस तरह से ये देखिए मैंने खोआ को भी भूज लिया है। अब हमारे मैंने अब अब सबको मिक्स करेंगे। तो मिक्स में मैंने मिक्स करने के लिए ले लिया है बोल। बोल में मैंने सब डाल दिया है, ड्राई फ्रूट, सूजी जो भी मैंने भूजा था। तो अब इसमें हम डाल देंगे खोआ, जो खोआ मैंने भूजा है खोआ भी ऐड कर देंगे। और इलायची पाउडर ज़रूर डालें, इलायची पाउडर डालना ना भूलें क्योंकि उससे ही खुशबू बहुत अच्छी आती है। इस तरह से हम इलायची पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लें, जो खोआ जो है अच्छे से एकदम अंदर तक मिक्स हो जाए और खाने में ये लाजवाब लगे। तो फ्रेंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइए कि आपको हर नई नई रेसिपी आने वाला मिल सके। और जितना हो सके हमारा वीडियो शेयर करें, शेयर करें फ्रेंड। मैंने शक्कर डाल दिया, शक्कर को भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। और शक्कर जो भी है फ्रेंड ठंडा होने के बाद ही आप गुजिया गढ़ें, नहीं तो गरम गरम में गजेंगे तो क्या होता है ना, वो गुजिया निकलने का डर रहता है। तो इसीलिए मैंने बोला आपको ठंडा करके थोड़ा देर डो को ठंडा होने दीजिए मतलब जो भी ये बनाए हो डो ठंडा हो जाए, पाँच मिनट इंतज़ार करें। तो चलिए ये पाँच मिनट के लिए हम इसको ठंडा होने, अब ठंडा हो चुका है तो हम आपको गुजिया भी बना के दिखा रहे हैं। गुजिया गढ़ने का आता है ढांचा तो उसमें आप गुजिया गढ़ सकते हो। अगर आपके पास फ्रेंड गुजिया गढ़ने का ढांचा नहीं है तो आप कांटा वाला जो चम्मच होता है, ऐसी उससे भी आप गढ़ सकते हो। बहुत आसान होता है गुजिया बनाना। गुजिया बनाने के लिए बस ये एक रोटी जैसा ऐसा बेल लेना है और उसमें बीच में डालिए, फिर इसको इसे फोल्ड करिए और कांटा का चम्मच के माध्यम से इसको इसे डिज़ाइन बना लें। तो इस तरह से मैंने देखिए आटा दम कितना नरम हुआ है और इसकी बहुत अच्छी गुजिया बनेगी। तो जब भी आप गुजिया बनाएं, आटा को आधा घंटा के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दें तो बहुत अच्छा है। देखिए ये ढांचा है, आपको दुकान में मार्केट में आराम से ये मिल जाएगी। तो ये इसमें हम जो मैंने डो बनाया है वो हम इसमें डाल लेंगे और डाल के एकदम अच्छे से चिपका लेंगे। तो इस तरह से आप Holispecial Gujiyado बनाएं। क्योंकि अब होली आने वाली है फ्रेंड, होली बहुत नज़दीक है, तो आप सभी अपना होली एंजॉय करें और हो सके तो घर में ही बना के खाएं, हेल्दी खाएं फ्रेंड और हेल्दी रहें, अपना सेहत का ध्यान रखें। आजकल बहुत सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड, क्योंकि बहुत बड़ी-बड़ी बीमारियां आ रही है, उससे आदमी लोग डर लगता है। इसलिए आप खुद भी स्वस्थ रहें, अपने घर परिवार को भी स्वस्थ रखें और हेल्दी खाना खाएं और हेल्दी रहें। तो इस तरह से फ्रेंड मैं एक और आपको बेल के दिखा दे रही हूँ। एक और हम एक रोटी जैसा बेल लेंगे, बेलने के बाद फिर इससे हम आपको गढ़ के दिखाएंगे। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड कितना कम समय में ये गुजिया बन के तैयार हो जाती है। बस आपको ड्राई फ्रूट ये सब थोड़ा सा टाइम लगता है भूजने उजने में, नहीं तो ये बनने में बहुत कम समय में आप गुजिया बना सकते हो। एक किलो डेढ़ किलो आटा को तो आराम से बना लें तो पूरे आपके घर में परिवार खा सकते हैं। और ये गुजिया तो फ्रेंड सबसे बड़ी बात ये ख़राब भी नहीं होती है। ये अगर आप स्टॉक करके भी रखते हो तो ये दम नहीं ख़राब होती है फ्रेंड। ये बहुत, और देखिए मैंने सारे बना लिया है। तो चलिए अब इसको हम फ्राई भी कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने फ्रेंड थोड़ा तेल ज़्यादा गर्म है तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, कम तेल गर्म होना चाहिए तभी गुजिया डालें। तो जैसे मेरे देखे ना आपने पूरी वो दाने दाने जैसे निकल गए, जैसे मुंह में गाल में दा निकल जाते हैं। तो इस तरह से आप गर्म तेल में ना डालें। मैंने गलती कर दी, गर्म तेल में डाल दी फ्रेंड। एक बार मैं बनाई थी तो थोड़ा सा तेल ठंडा था तब डाले थे, तो इसलिए मैं बता रही फ्रेंड तेल ज़्यादा गर्म हो तो गुजिया को नहीं फ्राई करें। गुजिया तेल थोड़ा सा गर्म हो तब गुजिया डालें तो क्या ना आपकी गुजिया बहुत मतलब अच्छी फ्राई होकर निकलेगी तो ऐसे भी फ्रेंड हमारी भी गुजिया ख़राब नहीं लग रही है। तो ये देखिए, इस तरह से आप भी गुजिया बनाएँ और बहुत सुंदर दिख रही है फ्रेंड। बस वो थोड़ा सा गर, तेल ज़्यादा गर्म था तो इसीलिए थोड़ी गुब्बारे जैसे फूल गए हैं, लेकिन बहुत अच्छे बने हैं और क्रिस्पी बने हैं और खस्ता भी बहुत ज़्यादा बना है फ्रेंड। तो देखिए, मैंने सिर्फ 400 ग्राम आटा में, मैदा में बनाई हूँ। और आप बताइएगा फ्रेंड कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और जितना हो सके हमारा वीडियो शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ फ्रेंड कि आपको हमारी गुजिया कैसी लगी। और आप सबको happy happy Holi happy Holi friend आप सबको। तो हम दोबारा भी गुजिया फ्राई कर लेंगे। जो मैंने दो प्लेट गुजिया गढ़ के रखा था तो उसको भी हम फ्राई कर लेते हैं फटाफट, फिर हम आपको प्लेटिंग करके भी दिखाएंगे। तो फ्रेंड आपको आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और जितना हो सके फ्रेंड हमारा वीडियो शेयर भी करें और प्लीज़ फ्रेंड आप सब सपोर्ट भी करें। तो देखिए फटाफट हमारी गुजिया बन के एकदम रेडी हो चुकी है, मैंने निकाल भी लिया है। अब आपको ये होली में खाने के लिए एकदम रेडी है, मेहमान को खिलाएं, खुद भी खाएं। और ये देखिए एकदम लाजवाब बनी है, बहुत अच्छी लग रही है देखने में और कितनी देखने में खुश अच्छी लग रही है फ्रेंड, बहुत अच्छा लग रहा है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक से बाय।